नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में। Happy Investors एडवाइस एपिसोड में स्वागत है आप सभी का, जहां पर आपको मिलते हैं छोटे छोटे वीडियोस में बड़े बड़े मल्टी बैगर्स। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज बात करेंगे एक बहुत ही ज़्यादा फेमस शेयर की। धूम धड़ाका मचाया है इस शेयर ने। धूम धड़ाका क्यों कह रहा हूँ मैं, इसलिए क्योंकि भैया इस शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट है tata group का। tata group ने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट, और इन्वेस्टमेंट ही नहीं बल्कि tata group ने इसके अंदर एक कंट्रोलिंग स्टेक खरीद लिया है। और आप में से कई लोग ये सारी चीज़ समझ गए होंगे कि मैं किस शेयर की बात कर रहा हूँ। जी हाँ, मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ तेजस नेटवर्क के बारे में। तो इस वीडियो में जानेंगे क्या इस वक्त पर जिन्होंने तेजस नेटवर्क को बाई करने के बारे में सोचा है, क्या सही है बाई करना, या फिर जिनके पास अभी तेजस नेटवर्क पड़ा है क्या होल्ड करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए, क्या हमें और भी अच्छा सा प्राइस मिल सकता है इसके लिए बाई करने के लिए। सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तब तक के लिए Happy Investors देखते रहिए। जाते हैं फटाफट से तेजस नेटवर्क के चार्ट पर। दोस्तों चलिए, स्वागत है आप सभी का तेजस नेटवर्क के चार्ट पर। यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं बताना चाहता हूँ कि हम हमारी इस वीडियो सीरीज़ हर रोज़ लाते रहते हैं, जहाँ पर हमको छोटे से छोटे वीडियोस में अच्छे से अच्छे स्टॉक एडवाइस देते हैं और आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं जाता है। पाँच मिनट के अंदर अंदर के वीडियोस में आपको सारी की सारी लेटेस्ट डिटेल्स मिल जाती है। तो हमारे चैनल को रोज़ इस तरह के वीडियोस और मल्टीबैगर वीडियोस और प्रॉफिट कमाने के लिए सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। आज बात करेंगे हम तेजस नेटवर्क पर। तो यहाँ पर दोस्तों तेजस नेटवर्क की बात अगर हम करने जाए तो यहाँ पर एक अच्छा खासा हमें मोमेंटम देखने को मिला था। एक टाइम था जब ये स्टॉक हमें मिल रहा था, कहाँ पर, यहाँ पर देखिए मैं इसको थोड़ा और पीछे करता हूँ। एक टाइम था जब ये स्टॉक हमें मिलता था, अगर मैं 2021 से पहले की बात करूँ यहाँ पर, तो ये स्टॉक सौ रुपये के भी अंदर हुआ करता था। यहाँ पर ये स्टॉक हुआ करता था पचास चालीस पचास साठ रुपये के पास, और उसके बाद धीरे धीरे इस स्टॉक ने मोमेंटम दिखाया, मोमेंटम दिखाया, मोमेंटम दिखाया, और हालत ऐसी हो गई दोस्तों यहाँ पर कि भैया एक टाइम आया जब एक अच्छी खासी खबर आती है कि भैया टाटा ने इसके अंदर एक कंट्रोलिंग स्टेक बाय किया, और देखिए धाड़ दे करके कंपनी ने ऊपर छलांग मार दी। भैया ये स्टॉक जो यहाँ पर सौ रुपये के पास हुआ करता था या फिर उससे भी नीचे एक टाइम पर हुआ करता था, आज वो स्टॉक ने चार सौ रुपये का हाई बनाया था दोस्तों। वापस से मैं इस ग्राफ को रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। देखिए चार सौ से भी ज़्यादा चार सौ चालीस रुपये को टच करके ये स्टॉक आया और फिर वहाँ से एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग आती है। और अभी ये स्टॉक यहाँ पर क्या कर रहा है, बिल्कुल समझने वाले मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो समझ चुके होंगे, ये स्टॉक यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है, प्रॉफिट बुकिंग आई है, कंसोलिडेशन फेज़ में स्टॉक है। अब क्या आगे करे, जिन लोगों ने स्टॉक बाई किया था सौ रुपये पर, उनको क्या बिल्कुल प्रॉफिट बुक करना चाहिए? जी हाँ, बिल्कुल प्रॉफिट बुक करना चाहिए और कर भी लिया होगा मेरे हिसाब से इस गिरावट में, अगर उनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस होगा तो। जिन्होंने नहीं किया है उनसे मेरा निवेदन है कि कृपया इस टाइप के स्टॉक में, मैं ऐसा नहीं कह रहा तेजस नेटवर्क का फ्यूचर अच्छा नहीं है, मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि जब भी आपने मान लीजिए कि दस हज़ार रुपये Invest कर दिए हो किसी भी स्टॉक में, इस टाइप के स्टॉक में जहाँ पर हाईली अपर सर्किट लगती है, हाईली वॉलेटाइल होता है, हाईली न्यूज़ बेस्ड स्टॉक होता है, तो आपको अपना अमाउंट जितना आपने Invest किया था उतना तो वापस ले ही लेना चाहिए, ताकि आप उस अमाउंट को कहीं और Invest कर सकें और पैसा वापस से जनरेट कर सकें, और बाकी के जो शेयर्स है वो आप आगे के लिए रख सकते हैं। ठीक, अब बात करेंगे कि क्या आगे जिन लोगों ने तेजस नेटवर्क बाई नहीं किया था, मेरे जैसे लोगों ने, बिल्कुल आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, मैंने ये चांस मिस कर दिया था, तेजस नेटवर्क में बाई नहीं कर पाया था, तो क्या हमें अभी बाई करना चाहिए? बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है बाई करने में, लेकिन क्या अभी हमें सबका सब बाई करना चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। मार्केट अभी ऑल टाइम हाई पर है, ऑल टाइम हाई पर है, इसका मतलब ये भी हुआ कि डी I Is और एफ I Is ने अभी हाल ही में रिसेंटली अपना अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया है, अपना जो इन्वेस्टमेंट है वो वापस खींचा है, प्रॉफिट बुक किया है उन्होंने डी I Is और एफ I Is ने। तो हाल ही में ऐसा संभावना है कि सत्रह पाँच सौ को टच कर रहा है मार्केट और रेजिस्टेंस बहुत अच्छा खासा फेस कर रहा है। अगर सत्रह पाँच सौ के लेवल को मार्केट नहीं तोड़ पाता है या फिर उसके पास भी पहुंचता है तो ऐसी संभावना बन रही है वापस से मार्केट में एक हेल्दी टाइमली करेक्शन आएगा, जिसके कारण सारे के सारे शेयर्स हमें नीचे मिलेंगे। और ऐसे मौके पर तेजस नेटवर्क जैसे शेयर्स जो अच्छा खासा फ्यूचर होल्ड करते हैं, क्योंकि टाटा का ग्रुप है, टाटा का कंट्रोलिंग स्टेक है, तो अब इस कंपनी के लिए एक फ्यूचर ब्राइट हो सकता है। तो आप एस I P के फॉर्म में ज़रूर तेजस नेटवर्क में बाइंग कर सकते हैं, जिनके पास अभी ऑलरेडी पड़ा हुआ है तेजस नेटवर्क। अगर आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया है, जैसे कि मैंने बताया था जितना इन्वेस्टमेंट किया हुआ अमाउंट है उतना वापस खींच लिया है, तो बाकी के शेयर्स आप होल्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल भी अभी सेल करने की ज़रूरत नहीं है, फ्यूचर अच्छा है। बाकी जिनको अगर बाइंग करनी है वो एस I P के फॉर्म में बाइंग करना शुरू कर दे। अगर मान लीजिए कि आपको दस हज़ार रुपये Invest करना है तेजस नेटवर्क में, तो हज़ार हज़ार रुपये कर करके हर हफ्ते आप डाल सकते हैं, हर हफ्ते डालना सही रहेगा। या फिर आप चाहे तो महीने में दो बार यानी कि हर पंद्रह दिन के गैप में भी डाल सकते हैं हज़ार हज़ार रुपये, जैसे आपकी कैपेसिटी, जैसे आपका रिस्क एपिटाइट। ठीक है, बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करना मत भूलिएगा। मैंने आपको अपना रिव्यू बता दिया है, तेजस नेटवर्क फ्यूचर के लिए बहुत बढ़िया स्टॉक है, लेकिन आपको एसआईपी के फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करना है ताकि आपको अच्छे से अच्छा एवरेज प्राइस मिल सके। बिल्कुल भी एक ही झटके में सारे पैसे मत लगा दीजिएगा। और कोई आपको सजेशंस हो या फिर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। बाकी हमारे वीडियोस और चैनल के साथ बने रहिएगा। रिसेंटली आलोक इंडस्ट्रीज़ में हमारे इन्वेस्टर्स और व्यूअर्स को फ़ायदा हुआ है, जो मैंने दो तीन दिन पहले ही उनको बता दिया था कि रेडी रहना, हमें अच्छा खासा स्विंग trading प्रॉफिट मिलने की संभावना है। वैसे ही मैं तेजस नेटवर्क में भी बोल रहा हूँ, आपको अच्छा खासा मोमेंटम फ्यूचर में दे सकता है, ये स्टॉक प्रॉफिट दे सकता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का स्टॉक है, छोटी कंपनी है, ग्रोथ भी बहुत बढ़िया है, इसके अंदर ग्रोथ होने के चांसेस भी बहुत बढ़िया है, तो लॉन्ग टर्म के लिए ऐसी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर होनी चाहिए। मिलते हैं फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोज़ में, तब तक के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे, बाय बाय।